दोस्तों, RainDeck Hypermarket Edition Billing Software में एक beautiful technology में आपको दिखा देता हूँ, it's very important technology आपने customer कोई भी एक product sale करती है, for example आपने juice गोल के दर एक product आपने sell it कर दिया इसका product का price आपको दिखाए दर दोस्तों, 23 रूपीज, आप आट to cut कर दिया, आपने sale कर दिया, आट to cut कर दिया, ठीक है, sale कर दिया तो in case, आपको ये price change करना है, तो कैसे करेंगे, ये आपने new, दुबारे क्लिक कर दिया, दुबारे भी में इने juice ले लेगा, वो 23 रूपीज ही आएगे, लेकिन मैंने इधर change कर दे रहा हूँ, दोस्तों, price, मैंने इसका price से 50 रूपीज कर रहा हूँ, फिर आट to cut करने के time, इसका price permanently change करना है, या only for this sale only, तो मैंने no कर दे रहा हूँ, ये मात्र एक sale के लिए पचास रूपीज बन गया, दोस्तों, ये आट to cut कर दिया मैंने, यानि 7 रूपीज कर दे रहा, बिल पर रूपीज हो जाएंगे, same मैंने juice दुबारा लेती है, 23 रूपीज ही आया, देखिए, 23 रूपीज ही आया हुआ, इसको मैंने 23 रूपीज के change करना है, 45 रूपीज, पर्मनेंट करना है मैंने को इस वक्त, येस करने से इसको permanent price change हो जाएंगे, दोस्तों, इसको आपने आट to cut करो, sale करतो हो गया, दु जाएंगे आपने पर्मनली चेंज किया, तो इसको ब्यूटिफुल वन्टरफुल टेकनोलोजी, इन हाइपर मार्केड़ेशन सफ्क्लियर, और इनकेस, आपको बहु सारे प्रोड़क्स का price change करना हो तो इसको क्या करना, इसमे एक bulk edit का option से दोस्तो, उतिलिटिटीज के अं आपको जो भी product का कुछ भी change करना है, sale price, इसको 15 रूपया है, ठीक है, इसको हमको 30 रूपय करना है, तो टिक करिए दोस्तो, 3-0, और दूसरा for example, आपका juice का product आपको 45 रूपीज अभी आपने permanently change किया तो उसको इनकेस आपको 100 रूपीज करना है, करिए दोस्तो, इसको ठीक change करना, जो भी करना आपको कर सकता है, इसको successfully मैंने, दो item माज रोचेंज किया है, जो जो करना आपको double click कर सकता है, और आपको change कर सकता है, अभी मैंने, देखो इसको कोर कोर से change किया है, हमारा juice का price अभी, sale price मेंने 100 रूपीज किया है, उसको हमने एक बार sale करके देखते है, चलो, हम अपना जो sale panel में जाती है, देखो यह जो sale panel यही है, आपको PIO sale panel right side में, sale panel में चला जाती है, और इसके बाद आपने cash count juice select करिए, अभी कितना में आगे है दोस्तों, देखिए 100 रूपीज, आट्ट करिए, आपको यह 100 रूपीज ही दिखाए देंगे, इसका taxable वाल तो आपको बड़ी आसान तरीके से अपना business लाने के लिए सारे के सारे setup इसके अंदर अवेलेबल है दोस्तों, thank you so much for watching this video, thank you, bye-bye